जानते हैं सर Rishabh pant की गाड़ी डिवाइडर से टकराई कैसे और उसके पीछे की एग्जैक्ट कहानी क्या है? दरअसल वहां पे एक सीसीटीवी कैमरा लगा है जिसमें यह सारी की सारी वारदात रिकॉर्ड हो गई। ऋषभ पंत के गाड़ी के टकराने की वारदात, एक्सीडेंट होने की कहानी और धू-धू कर जलती हुई ये गाड़ी की तस्वीरें, सब कुछ। दरअसल ऋषभ पंत जब उस गाड़ी से आ रहे थे तब उन्हें शायद झपकी आई और झपकी आने के दरमियान उनकी गाड़ी डिवाइडर से आके टकरा गई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि कुछ ही वक्त के बाद उस गाड़ी में भयंकर आग लग गई और आग लगने की ये वीडियो आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, साइड में चल रहा है किस तरह से उनकी गाड़ी धू-धू कर जल रही है। लेकिन उससे पहले एक बार फिर से वो सीसीटीवी फुटेज देखिए जिसमें ये सारी वारदात, सारा मामला रिकॉर्ड हुआ। गाड़ी आप देखेंगे ध्यान से तो बिल्कुल शांत है, बहुत ज्यादा गाड़ियां आ जा नहीं रही हैं, लेकिन ऋषभ पंत की गाड़ी काफी तेजी में आती है और डिवाइडर को तोड़ते हुए आगे बढ़ती चली जाती है। हालांकि ऋषभ पंत इतने बहादुर हैं कि जब उनका एक्सीडेंट हुआ तो खुद से ही उन्होंने बगल वाले शीशे को तोड़ा और उसमें से बाहर निकले। और बाहर निकलने के बाद आप अब ऋषभ पंत की ये तस्वीरें और ये वीडियो देख सकते हैं कि पूरा चेहरा लहूलुहान है। आ, पूरा चेहरा आप देख सकते हैं कि लहूलुहान है और किस तरीके से वो कुछ बोलते हुए आपको नजर आ सकते हैं। वहां पर खड़े लोग उनकी मदद कर रहे हैं और इसके बाद लोगों ने उनको सक्षम अस्पताल में भेजा जो कि रुड़की में ही है, लेकिन सक्षम अस्पताल में बहुत डॉक्टर ने तुरंत ही रेफर कर दिया, तो फिर उनको देहरादून भेजा गया मैक्स अस्पताल में, जहां पे डॉक्टर ने शुरुआती समय में बताया कि हालत बेहद गंभीर है और अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। जिसके बाद से देश भर के तमाम लोग ऋषभ पंत के लिए दुआ करने लगे कि ऋषभ पंत ठीक हो जाएं। और एक कहा भी जाता है कि जिसको रखे साइयां मार सके ना कोई। नहीं तो आप सोचिए कि जिसकी गाड़ी इतनी तेजी से आके डिवाइडर से टकराती है इस स्पीड से, और उसमें अकेला शख्स बैठा है और उस गाड़ी के टकराने के तुरंत बाद उस गाड़ी में भयंकर आग लग जाती है। आग इतनी तेज कि वो गाड़ी धू-धू कर जलने लग जाती है। इसके बाद भी ऋषभ पंत अब खतरे से बिल्कुल बाहर है। देश के तमाम लोगों की दुआएं उनके काम आई और एक बार फिर से ऋषभ पंत क्रिकेट के मैदान पर उतरेंगे, अपने बल्ले से छक्के चौकों की बरसात के साथ ये दिखाएंगे कि ऋषभ पंत क्या चीज है। लेकिन जब जब मैं ये वीडियो देख रहा हूं, एक पल के लिए ये लग रहा है कि ऐसा कैसे हो गया, लेकिन एक पल के लिए यह भी लग रहा है कि यह बंदा कितना बहादुर है कि एक्सीडेंट होने के बाद खुद से खुद का शीशा ये तोड़ता है, वहां से ऋषभ पंत बाहर निकलते हैं, फिर लोग उनकी मदद करते हैं और इसके बाद अस्पताल पहुंचाते हैं। हालांकि इसमें सबसे सुखद खबर यह है कि ऋषभ पंत अब खतरे से बिल्कुल बाहर हैं, आ, लेकिन आ, उनके दिमाग में और पैरों में गंभीर चोट लगी है, हो सकता है उसकी सर्जरी करानी पड़े।